नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आदिशक्ति पराशक्ति माँ दुर्गा, इनके विभिन्न रूपों के बारे में हम सभी को कुछ न कुछ कथा अवश्य ही पता होगी। माँ लक्ष्मी, देवी सरस्वती के बारे में भी हमें बहुत कुछ ज्ञात है। 10 mahavidya के बारे में भी आप में से बहुतों को काफ़ी कुछ पता होगा, परंतु क्या हमने संपत्करी देवी का नाम सुना है, अश्वारूढ़ा देवी का नाम सुना है, देवी वार्ताली का नाम सुना है और अत्यंत रहस्यमयी नकुली देवी के बारे में सुना है? आज के इस वीडियो में, जो कि ललिता उपाख्यान की इस श्रृंखला में तीसरा वीडियो है, हम इसी वीडियो में इन सभी देवियों की कथा सुनेंगे और इनके कुछ रहस्य को जानने की चेष्टा करेंगे। ललिता उपाख्यान ब्रह्मांड पुराण, जो पुराणों के यानी 18 महापुराणों की श्रृंखला में अंतिम पुराण आता है, 18वां, उसी में ललिता उपाख्यान बहुत ही विस्तृत रूप से बताया गया है, जो तीसरी महाविद्या देवी tripura sundari के बारे में है। इन्हीं से ही श्री विद्या भी आती है और इन्हीं से ही संबंधित है श्री यंत्र भी, जिसे यंत्र राज कहते हैं। इस ही श्रृंखला के पहले दो वीडियोस के पहले वीडियो में हमने देखा था कि किन कारणों से भंडासुर का जन्म हुआ, किस प्रकार भंडासुर से त्रस्त होकर के देवराज इंद्र सभी देवताओं सहित महाशंभु की शरण लेते हैं और फिर किस प्रकार महाशंभु एक महान यज्ञ का आयोजन करते हैं और फिर किस प्रकार devi lalitha उस यज्ञ से प्रकट होती है। दूसरे वीडियो में हमने देखा था कि किन किन शक्तियों के साथ में devi lalitha का प्रादुर्भाव हुआ था। आज के वीडियो में हम devi lalitha का भंडासुर के साथ जो युद्ध हुआ था उसके बारे में जानेंगे। यहाँ पर हमें एक बात का ध्यान रखना होगा कि ये सभी जो कथाएं हैं ये आध्यात्मिक है। इसकी हर एक कथा में, हर एक पात्र में, हर एक घटना में बहुत ही गूढ़ रहस्य हैं जिनका उद्घाटन हम आने वाले वीडियोस में करेंगे। तो इस वीडियो को भी आप अंत तक देखिएगा। devi lalitha चतुर्भुज रूप में प्रकट होती है। इनके एक हाथ में गन्ना अर्थात इक्षु का धनुष है, दूसरे हाथ में 5 पुष्प बाण है, पीछे के एक हाथ में अंकुश है और दूसरे हाथ में पाश। इस ही पाश से एक और देवी प्रकट होती है जिनका नाम है अश्वारूढ़ा देवी। इनका वाहन एक अश्व है जिसका नाम है अपराजिता। इन्हीं के साथ में कोटि कोटि अति दिव्य अश्व भी प्रकट होते हैं।
अंकुश से एक और देवी प्रकट होती है जिनका नाम है संपत्करी देवी। इनका वाहन है एक गज जिसका नाम है रणकोलाहल, और इनके साथ भी कोटि कोटि गज अर्थात हाथी उत्पन्न होते हैं। ये जो गज सेना है ये devi lalitha के पीछे चलती है और अश्व सेना devi lalitha के आगे। lalitha sahasranamam में इन्हीं के बारे में बताते हुए कहा गया है, अश्वारूढ़ अधिष्ठाता अश्व कोटि कोटि भिरावृता संपत्करी समारूढ़ सिंधुर व्रज सेविता। फिर दंडनाथ देवी अर्थात देवी वार्ताली अर्थात देवी varahi, इन्हें इस शक्ति सेना का सेनापति नियुक्त किया जाता है। ये भी अब अपने वाहन पर, जो एक सिंह है, इस सिंह का नाम है वज्रघोष, इस सिंह पर आरूढ़ होकर के सेना नायक बन करके आगे आगे चलती है। इन करोड़ों करोड़ों योगिनियों, भैरवियों, अश्वों, गजों की सेना के साथ जब devi lalitha चल रही होती है तो इनकी थाप से, इनके चलने से धरती कांप जाती है। इसके कंपन की गर्जना भंडासुर के भाइयों को सुनाई देती है। वे दोनों भागे भागे पहुंचते हैं भंडासुर के पास और भंडासुर को कहते हैं कि ये देवी जो प्रकट हुई हैं ये स्वयं आदिशक्ति हैं। महाशंभु ने एक यज्ञ करके इनको प्रकट किया था। इन्हीं की विनती पर आदिशक्ति ने ये रूप लिया है। ये अपनी करोड़ों की सेना लेकर के हम पर आक्रमण करने आ रही है। ये दो भाई थे, इसमें से एक का नाम था विषांग, दूसरे का नाम था विशुक्र। इन दोनों की ही बात सुनकर के भंडासुर जोर से हंसता है और फिर कहता है कि हमें डर की कोई आवश्यकता नहीं है। मेरे पास जो वरदान है वो अभेद्य है, परंतु फिर भी ये दस दस अक्षौहिणी सेना अपने नगर के हर द्वार पर लगा देता है। इसकी नगरी का नाम है शून्यक। अब ये अपने सेनापति को, जिसका नाम है कुटिलाक्ष, उसे ये काम सौंपता है कि तुम जाकर के devi lalitha को उनके बालों से पकड़ करके मेरे पास लेकर के आओ।
कुटिलाक्ष इसके लिए एक टुकड़ी को भेजता है देवी पर आक्रमण करने के लिए। इस टुकड़ी का सेनापति नियुक्त किया जाता है दुर्माद को। नाम बहुत आवश्यक है यहां। दुर्माद को इस टुकड़ी का सेनापति नियुक्त किया जाता है। ये आगे बढ़ता है। इस दुर्माद का अंत करती हैं संपत्करी देवी। दुर्माद की मृत्यु का समाचार सुन करके भंडासुर दुर्माद के ही भाई कुरुंड को भेजता है देवी पर आक्रमण करने के लिए। अब अश्वारूढ़ा देवी संपत्करी देवी से विनती करती हैं कि इस बार मुझे आप ये अवसर दें कि मैं इस असुरों की सेना का संहार करूं। कुरुंड का सामना होता है अश्वारूढ़ा देवी से और विजय होती है अश्वारूढ़ा देवी की ही। अब दो बड़े बड़े सेनापति, कई अक्षौहिणी सेना, सब के समाप्त होने की सूचना मिलती है भंडासुर को। वो अत्यंत क्रोधित हो जाता है। फिर वो भेजता है सौ अक्षौहिणी सेना। ये जो सेना है ये बहुत विचित्र है। आगे की कथा ध्यान से सुनेगा। ये जो सेना है ये बहुत विचित्र है, क्योंकि इसी सेना ने पहले भी कई बार देवताओं को परास्त किया था। ये सेना सर्पों की सेना है। इनके पास एक शक्ति है। इस शक्ति का नाम है रणशंभरी। अत्यंत विचित्र सी ये शक्ति है। रणशंभरी के ही कारण जो ये सर्प हैं ये बारंबार जन्म ले सकते हैं, अर्थात इन्हें आप एक बार मारेंगे ये पुनः जन्म ले लेंगे। इस शक्ति के साथ ये सभी यानी ये सौ अक्षौहिणी सेना के सर्प शक्ति सेना पर कूद पड़ते हैं, त्राहिमाम मचा देते हैं। तब devi lalitha के मुख से एक और अत्यंत रहस्यमय देवी का प्रादुर्भाव होता है और वो है नकुली देवी। नकुली देवी बत्तीस करोड़ नेवलों को छोड़ती है। बत्तीस करोड़। यहां पर भी एक रहस्य आता है जो इस वीडियो के उत्तर भाग में मैं आपको बताऊंगा। बत्तीस करोड़ नेवलों को देवी उत्पन्न करती हैं इन सर्पों के संहार के लिए। और फिर गरुड़ास्त्र से रणशंभरी शक्ति का अंत कर देती है।
अब बात यहां पर आती है कि नकुली देवी है कौन और जो ये सर्पों की सेना है ये क्या है। जिसे मैंने आपको इस वीडियो के प्रारंभ में बताया था कि ये पूरी जो कथा है ये आध्यात्मिक है, इसमें बहुत सारे गूढ़ रहस्य हैं। ये जो सर्पों की शक्ति है रणशंभरी, ये कुंडलिनी शक्ति है। अब मन में ये विचार आ सकता है कि कुंडलिनी शक्ति असुरों के पास कैसे है? तो यहाँ पर छोटी सी बात यह आती है कि ये तो शक्ति है, जो भी इसका पात्र होगा, जो भी इसे धारण करने की क्षमता रखता होगा, शक्ति उसी के पास आती है। परंतु यदि धर्म नहीं होगा, सत्य नहीं होगा, तो फिर यही शक्ति आपके अंत का भी कारण बन जाती है। हिरण्याक्ष, हिरण्यकश्यप, कंस, रावण, सभी के साथ होता हुआ हमने विभिन्न कथाओं में सुना है। कुंडलिनी शक्ति का जागरण जब तक मूल रूप से नहीं किया जाएगा, अर्थात ध्यान, धारणा, समाधि इत्यादि, जो ये क्रम होते हैं जहां पर आप साधना में बैठते हैं, जहां पर आप अपने मन को पवित्र करते हैं, जब तक इस प्रकार से कुंडलिनी का जागरण नहीं करके हम और कई तरीकों से कुंडलिनी का जागरण करते हैं, जिसमें कुछ उपकरण आते हैं, जिसमें अलग-अलग प्रकार से हम बाह्य रूप से अंदर की कुंडलिनी शक्ति का जागरण तो कर लेते हैं, परंतु फिर वो शक्ति आपके भीतर कौतूहल मचा देती है, कोलाहल। कुंडलिनी शक्ति के कई सारे वीडियो शायद आपने भी देखे होंगे, जिसमें जो लोग हैं वे इस कुंडलिनी शक्ति के जागरण पर उछल रहे होते, कूद रहे होते हैं, इन्हें चक्कर आते हैं, चीख रहे होते हैं, चिल्ला रहे होते हैं। ऐसा नहीं है कि शक्ति इनके अंदर जागृत नहीं हो रही है, परंतु ये उसके पात्र नहीं है। इन्होंने उस क्षमता के अंदर धैर्य का प्रस्फुटन नहीं किया है, धर्म का प्रस्फुटन नहीं किया है, ध्यान की उच्चतम अवस्था तक ये नहीं पहुंचे होते हैं। यही रणशंभरी है, यही वो शक्ति है जो कोलाहल मचा देती है। अब बात यहां पर आती है कि नकुली देवी कौन है। नकुली देवी devi lalitha की तालु से उत्पन्न हुई थी। जो ये 32 करोड़ नेवले हैं, ये और कोई नहीं, हमारे मुख के 32 दांत हैं। और जो गरुड़ास्त्र है, गरुड़ है, ये हमारी जीवा है। बहुत ही रहस्यमय बातें हैं।
परा, पश्यंती, मध्यमा और वैखरी, ये स्वर की विभिन्न, स्वर के विभिन्न आयाम हैं, स्टेजेस हैं। इच्छा, क्रिया, ज्ञान और फिर वैखरी। वैखरी अर्थात बिखरना। कुल जो है ये मूलाधार को दर्शाता है। कुल मूलाधार से जब कुंडलिनी, और इसी कारण कुंडलिनी को कुल कुंडलिनी कहते हैं क्योंकि मूलाधार में रहती है। जब ये जागृत होती हैं तो कुल कुंडलिनी जिस मार्ग पर चलती है उसे कहा जाता है कुल मार्ग। परा, पश्यंती, मध्यमा से होते हुए विभिन्न चक्रों को भेदते हुए जब ये बाहर आती है, वैखरी बिखर जाती है, तब ये नकुली बन जाती है। अर्थात अब ये कुल में नहीं है, अब ये उस पैसेज में नहीं है, उस रूट में नहीं है। इसी कारण इन्हें नकुली कहा जाता है। न कुल, नकुली, नयति कुले, इसका एक और अर्थ आता है। जब गुरु से हम कुंडलिनी जागरण की पूरी विधि सुनते हैं तो हमने जो सुना होता है वो वैखरी के ही रूप में सुना होता है। ये जो शक्ति है नकुली, ये इस बात का ध्यान रखती हैं, ऑब्जर्व करती हैं, पकड़ करके रखती हैं कि आप अपने गुरु के शब्दों पर ही चल रहे हैं। अर्थात ये कुंडलिनी शक्ति का मार्ग प्रशस्त रहे, सही रूप में ये ऊपर की ओर उठे, इसको जो देखती हैं, इसका जो ध्यान रखती हैं, वही हैं नकुली देवी। तो जो 100 अक्षौहिणी सेना भंडासुर ने भेजी थी, जिसमें सर्प थे, कुंडलिनी शक्ति है, परंतु ये दुर्बुद्धि के साथ में जागृत करी हुई शक्ति है, इसे बांधना आवश्यक है, बंधन में इसे रखना आवश्यक है। इसी कारण देवी के तालू से नकुली देवी प्रकट हुई। 32 करोड़ नेवलों को भेज करके गरुड़ास्त्र से इस कुंडलिनी शक्ति को बंधन में रखा। बहुत ही गहरा रहस्य है ये। आशा करता हूं कि आपको पहले के वीडियोस की ही तरह ये वीडियो भी बहुत सुंदर लगा होगा, रहस्यमय लगा होगा, और इससे आपके मन में आगे की कथा और क्या है और क्या-क्या रहस्य हैं, इनके बारे में जानने की इच्छा उत्पन्न हुई होगी। यदि ऐसा है तो कृपया करके इस वीडियो को आप लाइक अवश्य करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, क्योंकि अभी तो ललितोपाख्यान आरंभ ही हुआ है। आगे के वीडियोस में हम रहस्य, एक एक पात्र, एक एक रहस्य के बारे में जानेंगे, क्योंकि अभी तक के जो वीडियोज़ हैं उसमें भी कई सारी ऐसी घटनाएं हैं जो मैंने आपको नहीं बताई हैं। हम श्री चक्र, श्री यंत्र के बारे में भी बहुत सी बातों को जानने की चेष्टा करेंगे। मेरी आप सभी से विनती है कि कमेंट सेक्शन में जो पहला कमेंट पिन है वहाँ से पेटीएम, जीपे इत्यादि के माध्यम से जितना अधिक हो सके उतना श्री सहयोग भी प्रदान करें। इसके साथ मैं सिद्धार्थ अब आप सभी से जाने की अनुमति लेता हूँ। धन्यवाद।